नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है Apex Facts चैनल पर। जैसा कि आप जानते हैं, अयोध्या में ram mandir का निर्माण चल रहा है, जो लाखों लोगों के लिए एक श्रद्धांजलि का प्रतीक है। इस वीडियो में हम ram mandir से जुड़े कुछ छुपे हुए दिलचस्प और अनसुने पहलुओं के बारे में बात करेंगे। एक, ram mandir की नींव में एक गहरा धार्मिक महत्व है। पचास अड़तालीस क्षेत्रों से मिलकर बनी इस नींव में झांसी, बिठुड़ी, यमुनोत्री, हल्दी घाटी, चित्तौड़गढ़ और स्वर्ण मंदिर जैसी महत्वपूर्ण स्थानों की पवित्र मिट्टी है। दो, ram mandir के महत्वपूर्ण विशालता के पीछे शानदार सोमपुरा परिवार के वास्तुकार हैं, जो वैश्विक स्तर पर सौ से अधिक मंदिर बनाने के लिए प्रसिद्ध हैं। उनका योगदान खासकर पूज्य सोमनाथ मंदिर तक फैलता है। थ्री, अद्भुत रूप से ram mandir का निर्माण सामान्य निर्माण प्रथाओं से हटकर किया जा रहा है। इसमें स्टील या इस्पात का उपयोग नहीं हो रहा है। श्री राम जन्मभूमि तीर्थ क्षेत्र ट्रस्ट के महासचिव चंपत राय के अनुसार पत्थरों के एकमात्र प्रयोग से मंदिर की स्थापना की ताकत को एक हजार साल के लिए सुनिश्चित किया गया है। फोर, इतिहास के प्रति एक कवितात्मक सलामी में ram mandir की निर्माण में इस्तेमाल की जाने वाली ईंटों पर प्रभु श्री राम का पवित्र नाम है। यह प्राचीन प्रथा का अनुकरण करती है, जब राम सेतु के निर्माण के दौरान उनमें श्री राम नाम का शिलालेख होने से पानी पर तैरती थीं। फाइव, ram mandir की लंबाई 360 फीट है और चौड़ाई 235 फीट है। शिखर सहित कुल ऊंचाई एक सौ इकतीस फीट है। तीन मंजिलों और कुल बारह दरवाजों के साथ मंदिर एक भव्य स्थान के रूप में वास्तुकला की महानता का प्रतीक है। सिक्स, मंदिर के निर्माण का एक रोचक सम्मिलन एक समय कैप्सूल का स्थानांतरण है, जो मंदिर के नीचे 2000 फीट गहराई में गाड़ी गई है। इस कैप्सूल में मंदिर, भगवान राम और अयोध्या के बारे में संबंधित जानकारी के साथ एक तांबे की प्लेट सहित रखी गई है, जो मंदिर की पहचान को आगे के पीढ़ियों के लिए संरक्षित करने का एक दृष्टिकोणी प्रयास है। सेवन, रोचक रूप से पुरातात्विक सर्वेक्षण सुझाव देते हैं कि बाबरी मस्जिद को किसी पूर्व मौजूद संरचना पर बनाया गया था। कुछ सर्वेक्षण इस संरचना को भगवान राम के काल की मानते हैं, जबकि अन्य भारतीय इतिहासकार सर्वेपल्ली गोपाल सहित दावा करते हैं कि अयोध्या का मानव सभ्यता केवल 2800 वर्ष पहले तक है। एट, ram mandir का निर्माण पूरे अयोध्या नगर को पुनर्निर्माण की दिशा में एक बड़ी पहली का हिस्सा है। 500 करोड़ के योजना में विकास परियोजनाएं, नई बुनियादी ढांचा और सुविधाएं। प्रधानमंत्री मोदी का लक्ष्य है अयोध्या को एक समृद्ध सांस्कृतिक और आध्यात्मिक हब में बदलना। नाइन।
मंदिर में जटिल कार्विंग्स हैं जो रामायण की कहानियों को सुनाती हैं और भगवान राम के जीवन को प्रदर्शित करती हैं। कुशल कलाकारों ने इन विवरणों को ध्यान से बनाया है, जिससे इस स्थानीयता में चमत्कारपूर्ण और कथाएं बयां होती हैं। अंत में बस यही कहना चाहूंगा कि Ayodhya Ram Mandir निर्माण एक साधन नहीं है, बल्कि यह विश्वास, इतिहास और वास्तुकला की अद्वितीय संगम है। जैसे ही निर्माण कार्य बढ़ता है, मंदिर भक्तों और उत्साहियों को आमंत्रित करता है कि वे इसकी बहुप्रकारी कथा को खोजें, जहां प्रत्येक ईंट और शिलालेख एक ऐसी कहानी सुनाते हैं जो आध्यात्मिक धरोहर और सांस्कृतिक समर्पण से भरी है। इस अद्वितीय यात्रा में हमने देखा कि Ayodhya Ram Mandir निर्माण एक नहीं, बल्कि कई दृष्टिकोणों से अद्वितीय है। यह स्थान न केवल धार्मिक रूप से महत्वपूर्ण है, बल्कि यह भारतीय सांस्कृतिक और ऐतिहासिक धरोहर का एक साकार चिन्ह भी है। इस निर्माण के पीछे छुपे रहस्यों और अनसुने तथ्यों को जानने के लिए हमारे चैनल ApexFacts को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि आप हमारी आने वाली वीडियोस से विचित्र और रोचक तथ्यों का आनंद ले सकें। अगर आपके पास किसी विषय पर और अधिक जानकारी है जिस पर हमें वीडियो बनाना चाहिए, तो कृपया हमें अपनी राय और सुझाव हमारे कमेंट सेक्शन में साझा करें। धन्यवाद और हम आपको अगले वीडियो में मिलेंगे। जय श्री राम।